हेलो एन वेलकम बैक मैं हुडा हुजो गराना पिछले टुटोरल में हमने विजिल स्टूडियो के बारे में चाना कि कैसे आप विजिल स्टूडियो में अपने MVC एक्षान क्रिएट कर सकते हैं यूजिंग सेंपल एप्लिकेशन तो आए चले जानते हैं मोर बाउट MVC आर्फिटेक्चर तो इस टूटियर में मैं आपको बताऊंगा के बारे में कि कैसे आप उन मासा 오른र कंट्रोल का उसपर सकते हैं और कीसे स्को मौडिफई कर के आपने आपने त्यck Matthew कर सकते हैं स्टोल दाली क्लें तूट अविजिल शचूडियो में हमने देखा कि कैसे चर्फ एकिप रून होता है और यहां पर मेरे पास है एक Index method चोंकि एकंडॉम controller के अंदर चोंकि हमें display करवा रहा है एक view चो कि वो है यहां पर index view जब भी मैं यहां पर काण करूं तो मुझे home controller के इंडेकश मेतड़ disclaimer ले रिडाइड़क करेगा क्योंकि Global ASX फाइल जब भी रन होगी तो वो ग्राउट कंफिक फाइल में जाएगी और वो डिफोल्ट जो हमारी में पूर्ट फाइल है उस पर हमें वह रिडिरेक्ट करेंगी है तो यह पहले रन होगी अब भी स्क्सेस हो चुके है तो आप देख सकते हैं यह मुझे होम के अंदर इंडेक्स में तर्पे रिडिरेक्ट करिए कि उसकी बजाद थी यह डोबल एससे अंदर की फाइल राउट कंफिक और उसके अंदर जो थी मैप डिफोल्ट मैप रूट फाइल थी वह थी यह तो आए चले में आपको और बताता हूं हम कंट्रोल के बारे में तो आप यहां से देख सकते हैं हमें क्या रिटन करवा रहा है एक्शन रिजल्ट क्यों और वह क्या रिटन करेगा व्यू तो इस चेक करें का पहले कंट्रोलर जो कि हमारा होम कंट्रोलर डिफोल्ट है उतके बाद एक्शन जो कि हमारी इंडेक्स है और जब भी वह रन होगी तो आई डिए यहां पे एक पेरामिटर एडिशनल दिया हुआ है चो कि आप्शनल है तो आए हम उसको यूज कर सकते हैं हमें तो तो यहां से मैं इसको कर देता हूँ यह लिख देता हूं रे श्री आईडी और यह से में दिन देता हूं आई डिट्व टुए प्लस रिकॉस कॉंट के मिटेशन इसको में भी रान करता हूं कि इनिशियल वह हमें कुछ दिखाएगा आइडी इक्वल टू ही दिखाएगा क्योंकि हमने अभी इसमें पेरामिंटर पास्मिंग किया है करिस्टिंग में ता यह चलिए यहां से पास करते हैं इंडेक्स और इंडेक्स के अंदर है इतिना आइडी 10 तो आप देख सकते हैं ह नहीं यहां पे एक टेंट रिटन कर रहा है और आप यहां से अपने अकोडिंग और भी पेरामिटर एड़ करवा सकते हैं चलिए यहां से में और एक प्रामिटर एड़ करवा देता हूं स्विंग इमेल 4 plus double colon email equal and plus returning email ओके चलिए इसको रण करते है एकिट से इनिशली वह पीपी मुझे वही पेज दिखाएगी id equal to null and email equal to null क्योंकि हमने यहां पे कोई प्रेश्टिंग पास नहीं की है तो आज़े चलिए यहां से मैं इसको प्रेश्टिंग पास कर देता हूं हम के अंदर index method और 10 id और question mark प्रेश्टिंग email equal to रहू जोगरन तो आप देख सकते हैं यह मुझे यहां पे रिटन कराया आइडी 10 और email रहू जोगरन जो कि यहां से आती है तो यह थी controller की action result के बारे में तो यहां पे आप action result के अलावा view result भी यूज कर सकते हैं और json result भी यूज कर सकते हैं तो यह है मेरे पास एक टेबल है जो आपको दिखाएगा क्या कौन-कौन से action result method आप यूज कर सकते हैं आपने प्रोजेक्ट में जो ऐसे कि view result वो रिटन कराएगा व्यू एक्टन रिजल्ट रिटन कराएगा व्यू पार्श रिजू प्रिटन कराएगा पर्श विडीओ शर्शाल रिटन फर्ष रजैसां 5지 रृट ह्र रेट रिटन रेचाना हैフाइट में चिंख सा यूज करीछ किन में और अっ कोड्य करें रेक्डेट में'' अइटव प8 पीर उट्वार में यूज कम एक मैं एक मोई में एक ऎक में उसके बारे में तो यहां से मैं इसको चांज कर देता हूं ओभी इसको एज टीज रहने देता हूं इंडेक्स action result index and returning view okay or echo action result action result or is coming up the data message colon and return content you can use here message from rahul response write use use we can use as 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 तो आप देख सकते हैं यह लोड हो चुका है और हमें कुछ भी दिखाए नहीं देरा क्योंकि हमने एंप्टी रिजल्ट डिस्प्ले करवाई था इसलिए थैंक यू फॉर वचिंग इस वीडियो यह था कंट्रोल के बारे में अगले टूटूरल में आपको और भी बताऊंगा मोडल और व्यू के बारे में थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो